Hello everyone, today we are going to discuss about the question and answers of the seventh chapter. The name of the chapter is Benul akwami khate-tarikh. So let's move on to the topic. So हम स्टार्टिंग करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से, सवाल नंबर एक, जिसमें दिया गया है कि आपको नीचे दो बॉक्सेस दिए गए हैं और इन दोनों बॉक्सेस में से जो है Benul akwami khate-tarikh गुजरती है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चौकोन में तुलुल बलद दिन और तारीख दी हुई है, दूसरे चौकोन की दिन और तारीख आपको पहचानना है। सो इसमें अलिफ दिया गया है कि 150 डिग्री मशरिकी तुलुल बलद। अब इसके अपोजिट बॉक्स में आप देखेंगे तो वहाँ बताया गया है कि 150 डिग्री मगरिबी तुलुल बलद और जो दिन दिया गया है वो पीर का दिया गया है और तारीख बताई गई है 15 अगस्त। सो बेसिकली आपको यहाँ पर ये बताना है कि जब आप मगरिब से मशरिक की जानिब सफ़र करोगे या फिर Benul akwami khate-tarikh को क्रॉस करोगे तो वहाँ पर दिन और तारीख क्या रहेगा, या फिर मशरिक से मगरिब की जानिब सफ़र करेंगे तो वहाँ पर दिन और तारीख क्या रहेगा। सो, हमेशा जब हम मगरिब से मशरिक की जानिब सफ़र करते हैं तो एक दिन का इजाफ़ा हो जाता है, एक दिन ऐड हो जाता है। और जब मशरिक से मगरिब की जानिब सफ़र करते हैं तो गुज़िश्ता दिन को ही तस्लीम किया जाता है, मतलब जो दिन और तारीख रहेगी वो सेम ही रहेगी। ओके, सो अब हम इसका आंसर देख लेते हैं। अब यहाँ पर अलीफ में जो है मगरिब में दिन दिया गया है पीर का और तारीख बताई गई है पंद्रह अगस्त। सो यहाँ पर मशरिक में एक दिन ऐड हो जाएगा और ये हो जाएगा मंगल सोलह अगस्त। इसके बाद मशरिक में दिन बताए गए हैं इतवार का और तारीख बताई गई है 25 दिसंबर, जो कि मगरिब में सेम रहेगी। सो इसका आंसर हो जाएगा इतवार 25 दिसंबर। ओके, अब इसके बाद आते हैं हम सेकंड क्वेश्चन पे। यहाँ पर दिया गया है कि ज़ैल में दिए हुए सवालों के लिए मुनासिब मुतबादिल का इंतखाब कीजिए, जिसमें सबसे पहला है कि किसी शख्स को Benul akwami khate-tarikh पार करते वक्त कहाँ से कहाँ जाते वक्त एक दिन का इजाफा करना होगा। सो हम ये पहले भी देख चुके हैं कि जब कोई मगरिब से मशरिक की सिमत में सफ़र करता है तो हम एक दिन का इजाफा करते हैं। तो इसका आंसर आ जाएगा सेकंड, मगरिब से मशरिक की तरफ। ओके, बे में दिया गया है कि अगर 15 डिग्री मशरिकी तुलुल बलद पर बुध की सुबह के 10 बजे हो तो Benul akwami khate-tarikh पर क्या वक्त हुआ होगा। सो इसका आंसर आएगा सेकंड, बुध की रात के 9 बजे होंगे। ओके, अब इसके बाद जीम दिया गया है कि आलमी आशारियों के मुताबिक ज़मीन पर दिन और तारीख की तब्दीली किस तुलुल बलद पर होती है। सो हमेशा जो Benul akwami khate-tarikh की स्टार्टिंग होती है वो 180 डिग्री से होती है। ओके, सो आंसर आ जाएगा 180 डिग्री। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ज़मीन पर Benul akwami khate-tarikh के किस सिमत में दिन की इब्तिदा होती है। सो दिन की इब्तिदा हमेशा मगरिब की सिमत से होती है। ओके, इसके बाद हे में दिया गया है कि Benul akwami khate-tarikh की वजह से दुनिया भर में किन बातों में हम आहंगी पैदा होती है। तो इसका आंसर आएगा थर्ड, आमोद रफ्त के निज़ामुल औकात में। आमोद रफ्त के जो निज़ाम और वक्त होते हैं वो तब्दील हो जाते हैं जब हम मगरिब से मशरिक की जानिब सफ़र करते हैं या फिर Benul akwami khate-tarikh को क्रॉस करते हैं। ओके, अब हम आते हैं तीसरे क्वेश्चन पे, जुग्राफियाई वजूहात लिखिए। इसका अलीफ है कि आज के ज़माने में Benul akwami khate-tarikh अहम हो गया है। सो आइए हम इसकी वजह देख लेते हैं। सो इसकी जो वजह है इसे हम समझ लेते हैं, तो आप इसे अपने तरीके से भी लिख सकते हैं कि जदीद ज़माना हर चीज़ की तरक्कियात का है। सो आज के ज़माने में जो है हर शोबे में तरक्की हो गई है, जिसकी वजह से तिजारत जो है आज़ादाना तरीके से हो रही है और बहरी और फ़िज़ाई आमोदरफ्त में बहुत ज़्यादा तेज़ी आ गई है। इत्तलाती टेक्नोलॉजी में तरक्की की वजह से जो दुनिया है वो एक आलमी गाँव में तब्दील हो गया है। इत्तलाती मतलब आप जो है टेलीफोन और फ़ोन की मदद से जो है एक जगह से दूसरी जगह पर कॉल कर सकते हैं, इमीडिएटली पहुंच सकते हैं। सो जो पूरी दुनिया है ये एक आलमी गाँव में तब्दील हो गई है, जिसकी वजह से Benul akwami सतह पर लोगों की आमोदरफ्त और अशिया की नकल व हमल बड़े पैमाने पर हो रही हैं। और इन तमाम निज़ाम में जो है Benul akwami khate-tarikh का अहम रोल होता है, क्योंकि Benul akwami khate-tarikh के मुताबिक ही हम आमोदरफ्त का दिन और तारीख़ को डिसाइड करते हैं, तय करते हैं। ओके, अब इसके बाद हम आते हैं बे पर कि ज़मीन की इब्तिदा बहरुल काहिल से होती है। सो आइए हम इसकी वजह देखते हैं। सो अब इसके आंसर में दिया गया है कि Benul akwami khate-tarikh के एतबार से ये फ़र्ज़ किया जाता है कि ज़मीन पर दिन Benul akwami khate-tarikh के मगरिब से शुरू होता है और मशरिक पर ख़त्म होता है। Benul akwami khate-tarikh चूँकि ज़्यादातर बहरुल काहिल से गुजरती हैं, इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि ज़मीन पर दिन की इब्तिदा बहरुल काहिल से होती है। सो इट्स वेरी सिंपल कि दिन की जो इब्तिदा है वो मगरिब से होती है और मशरिक पर जो है दिन ख़त्म होता है। और जो Benul akwami khate-tarikh है वो उसका ज़्यादातर हिस्सा जो है बहरुल काहिल से होकर गुजरता है, इसीलिए ऐसा माना जाता है कि दिन की इब्तिदा जो है बहरुल काहिल से होती है। ओके, अब इसके बाद हम फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं कि मुख्तसर जवाब लिखिए, जिसका अलीफ है कि Benul akwami khate-tarikh बनाते वक्त किन बातों का ख्याल रखा गया है। सो आइए इसका आंसर देखते हैं। ये ख़त ग्रीनिच यानी सिफर दर्जे तुलुल बलद के बिल्कुल मुकाबिल के तुलुल बलद 180 डिग्री पर बनाया गया है। सेकेंड पॉइंट है कि इस ख़त को मुकम्मल तौर पर बहरुल काहिल यानी समंदर पर से गुजारने की कोशिश की गई है। अब इसमें थर्ड पॉइंट बताया गया है कि इसकी राह में जहाँ कहीं खुश्की के इलाके आते हैं वहाँ उसे 180 डिग्री तुलुल बलद के दाएं या बाएं जानिब मोड़ दिया गया है। ओके, अब इसके बाद हम इस क्वेश्चन के बे पर आते हैं कि Benul akwami khate-tarikh पार करते वक्त आप कौन-कौन सी तब्दीलियां करेंगे। सो इसका आंसर देखते हैं। सो इसमें पहला पॉइंट बताया गया है कि अगर Benul akwami khate-tarikh को हम मगरिब की जानिब से पार करेंगे यानी मगरिब से मशरिक की सिमत जाएंगे तो हमें एक दिन का इजाफा करना और एक तारीख का इजाफा करना होगा। यानी हम पीर 15 अगस्त को रवाना हुए हैं तो ये खुतूत पार करने के बाद 16 अगस्त तारीख मानी जाएंगी और दिन जो है मंगल का माना जाएगा। ठीक है, सो हम ये पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि मगरिब से मशरिक की जानिब अगर हम सफ़र करते हैं या फिर ख़त तारीख़ को क्रॉस करते हैं तो एक दिन का इजाफ़ा किया जाएगा। ठीक है, और सेकंड पॉइंट में ये बताया गया है कि अगर हम Benul akwami khate-tarikh को मशरिक की जानिब से पार करेंगे यानी मशरिक से मगरिब की सिमत जाएंगे तो हमें उसी दिन को दोबारा शुमार करना होगा। मसलन अगर हम इतवार 10 अगस्त को रवाना हुए हैं तो Benul akwami khate-tarikh को पार करने के बाद हमें दिन को इतवार ही तस्लीम करना पड़ेगा और तारीख भी जो है 10 अगस्त ही रहेंगी। ओके, मगरिब से मशरिक की जानिब जाते हैं तो इजाफ़ा होता है और मशरिक से मगरिब की जानिब जाते हैं तो उसी दिन को हम तस्लीम करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है कि Benul akwami khate-tarikh 180 डिग्री तूलुल बलद की तरह सीधी क्यों नहीं है। सो आइए इसका आंसर देखते हैं। सो अब इसके आंसर में कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं कि 180 डिग्री तूलुल बलद बिल्कुल सीधा होने की वजह से ये खुश्की के कुछ इलाकों यानी बहरुल काहिल में मौजूद जजीरों पर से भी गुजरता है। अगर Benul akwami khate-tarikh को भी मुकम्मल तौर पर 180 डिग्री तूलुल बलद की तरह सीधा रखा जाए तो इन जजीरों पर रहने वालों को दो मुख्तलिफ दिन और दो मुख्तलिफ तारीख़ें माननी पड़ेंगी, ठीक है। इनके मशरिकी सिमत में एक दिन होता और एक तारीख होती और मगरिबी सिमत में दूसरा दिन होता और दूसरी तारीख होती। और इसके अलावा जब ज़मीन से गुजरते तो कब ख़त पार हुआ और दिन कब तब्दील हुआ ये चीज़ समझ नहीं आती। तो इन तमाम परेशानियों से बचने के लिए जो है Benul akwami khate-tarikh को बाज़ जगह पर दाएं बाएं मोड़ा गया है, ठीक है। I hope कि आपको ये आंसर समझ गया होगा। अब इसके बाद का अगला क्वेश्चन है कि Benul akwami khate-tarikh किसी ज़मीनी इलाके से क्यों नहीं गुजरता। तो इसका आंसर भी बिल्कुल प्रीवियस आंसर जैसा ही है। इसमें कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। इसमें पहला है कि अगर ये ख़त किसी ज़मीनी इलाके से गुजर जाता तो वहाँ के लोगों को दो मुख्तलिफ़ दिन और दो मुख्तलिफ़ तारीख़ें तस्लीम करनी पड़ती, जैसे कि मशरिक में कोई और दिन होता, कोई और तारीख़ होती और मगरिब में कोई और दिन और तारीख़ होता, ठीक है। इसके अलावा ज़मीन से गुजरते वक्त ये ख़त कब पार हुआ और कब दिन तब्दील हुआ ये समझ नहीं आता, इसीलिए जो है Benul akwami khate-tarikh को किसी ज़मीनी इलाके से नहीं गुजारा गया। ओके, इसके बाद ये दिया गया है कि Benul akwami khate-tarikh 180 डिग्री तूलुल बलद की मुनासिबत से ही क्यों फ़र्ज़ किया जाता है। सो इसका आंसर है कि Benul akwami रिवाज के मुताबिक दिन और तारीख़ की शुरुआत और इख्तिताम 180 डिग्री तूलुल बलद पर ही होता है। इसीलिए जब कोई शख्स 180 डिग्री तूलुल बलद मशरिक या मगरिब को पार करता है तो ग्रीनिच टाइम से 12 घंटे का फ़र्क पड़ता है, ठीक है। जब हम मगरिब से मशरिक की सिमत जाते हैं तो जो ये 12 घंटे का डिफरेंस आता है ये जो है सिर्फ 180 डिग्री की वजह से आता है। इसीलिए हमेशा Benul akwami khate-tarikh 180 डिग्री तूलुल बलद की मुनासिबत से ही फ़र्ज़ किया जाता है। ऑलराइट, अब इसके बाद हम सवाल नंबर 5 पर आते हैं कि दर्ज ज़ैल नक्शे में बताइए कि दिए हुए कौन से रास्तों से गुजरते वक्त Benul akwami khate-tarikh पार करना पड़ेगा। सो यहाँ पर कुछ रास्ते दिए गए हैं, आपको ये बताना है कि किन रास्तों से गुजरते वक्त जो है Benul akwami khate-tarikh को हमें पार करना होगा। सो आइए इसका आंसर देखते हैं। इसके आंसर में अलिफ रहेगा Mumbai, London, New York, Los Angeles, Tokyo. इसके बाद आएगा Kolkata, Hong Kong, Tokyo, San Francisco and the last one is Chennai, Singapore, Tokyo, Sydney and Santiago. Okay, अब इन तमाम रास्तों को जो है हमें नक्शे में बताना है, इनकी निशानदेही करनी है। सो आइए अब हम नक्शा देख लेते हैं। यहाँ पर जो है सीधे हाथ की तरफ जो राइट साइड जो एरो जा रहा है वो जो है Mumbai, London, New York, Los Angeles और टोक्यो को इंडिकेट कर रहा है। ओके, आप मैप को जूम करके देख सकते हैं। अब इसके बाद जो एरो लेफ्ट साइड से आ रहा है वो कोलकाता, हांगकांग, टोक्यो और सैन फ्रांसिस्को को इंडिकेट कर रहा है। ओके, और लास्ट में ये जो दो लाइनें दी गई हैं वो Chennai, Singapore, Tokyo, Sydney and Santiago को इंडिकेट कर रही हैं और ये जो तीनों रास्ते हैं ये Benul akwami khate-tarikh को क्रॉस करते हैं। ऑल राइट, सो नाउ यहाँ पर हमारे इस चैप्टर के क्वेश्चन एंड आंसर्स कंप्लीट होते हैं। So thanks for watching the today's video.